आज हम बात करने वाले हैं आपसे कि दुर्गा सप्तशती को कैसे पढ़ा जाता है और दुर्गा सप्तशती पढ़ने से होता क्या है। देखो, अगर आपने मेरी सिद्धि वाली वीडियो देखी होगी तो मैंने उसमें बताया था कि कैसे दुर्गा सप्तशती या कोई भी जब हम भगवान की स्तुति करते हैं, क्योंकि दुर्गा सप्तशती में स्तुति है भगवान की, माँ की स्तुति है, माँ की तारीफें, उनके किए हुए जो वध है और उनके बारे में स्तुतियाँ हैं, यानी कि माँ की हम लोग प्रशंसा करते हैं ये पढ़कर, माँ खुश होती है बहुत ज्यादा इन्हें पढ़ने से। और क्या-क्या प्रदान आपको होता है, कैसे आपकी सिद्धि स्ट्रांग होती है और क्या-क्या चीजें आपके साथ होती है और इन्हें पढ़ा कैसे जाता है, किस रूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। दो तरीके होते हैं दुर्गा सप्तशती को पढ़ने के, एक शॉर्ट वाला, एक लॉन्ग वाला। दोनों तरीके के बारे में बात करते हैं। शुरू करते हैं इस प्यारी सी वीडियो को। Jai mata di आप सभी को। You are watching Maa Adishakti meditation kendra। हम सबके प्यारे से छोटे से यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। देखो, सबसे पहले तो दो बुक्स मेरे पास है, एक ये हिंदी वाली है, सेकंड है संस्कृत वाली। नाउ क्योंकि शुरुआत में मुझे भी आ, संस्कृत इतनी समझ में नहीं आती थी, तो समझने के लिए मैंने भी हिंदी वाली पढ़ी है। और क्योंकि ज्यादातर लोग हिंदी वाली पढ़ेंगे तो मैं उसके हिसाब से भी एग्जाम्पल हिंदी वाली का ले रहा हूं। बाकी चैप्टर्स दोनों में ही सेम है, तो आप जो भी पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। देखो, सबसे पहले तो मैं बता दूं, दुर्गा सप्तशती जो बुक है ये मार्कंडेय पुराण से और भी कुछ बुक्स से, जैसे गौरी तंत्र संवाद से और भी कुछ बुक्स से लिए गए हैं चीजें। इसी बुक में सबसे फेमस वाला सिद्ध कुंजिका स्तोत्र भी है और दुर्गा कवच भी है और बहुत सारी चीजें हैं। माँ दुर्गा सप्तशती की जो ये बुक है, ये बुक पढ़ने से आपके घर में माँ की एनर्जी आती है और आपके घर में सुरक्षा करती है माँ की एनर्जी, माता काली की, माँ दुर्गा की एनर्जी आती है। और भी बहुत सारी चीजें आपको इस बुक से सिर्फ महसूस हो जाएंगी। ये जो बुक है, हर एक लिखा हुआ श्लोक इसके अंदर, हर एक लिखा हुआ श्लोक इसके अंदर मंत्र है। कितने सारे मंत्र हैं मैं अभी बोलूंगा वो सब इसी बुक से हैं। सर्व मंगल मांगल्य शिवे सर्वार्थ साधिके शरण में त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते, इसी मंत्र से है। सेकंड, ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते, इसी बुक में लिखा है। और भी बहुत सारे हैं, और भी बहुत सारे मंत्र। सबसे फेमस निर्वाण मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, इसी बुक से मिला है।
ये बुक में एक स्तोत्र है कीलक, जिसमें भगवान शिवजी से पूछते हैं कि भगवान आप बताइए कि मंत्र जाप ज़्यादा फल देते हैं या ये बुक पढ़ना, क्या ये स्तुति जो हम माँ की करेंगे इसमें कि माँ ने कैसे महिषासुर को मारा और माँ बनी महिषासुर मर्दिनी, कैसे माता काली को चंड मुंड के मारने पर माँ दुर्गा ने माँ काली का नाम चामुंडा रखा, कैसे धूम्रलोचन को सिर्फ़ हुंग शब्द के उच्चारण मात्र से माँ ने भस्म कर दिया, और कैसे मधु और कैटभ को विष्णु जी ने हराया, और कैसे सूरत समाधि को वरदान मिला। बहुत सारी सीख हमें इस किताब से मिलती है और ये बुक बहुत पावरफुल है। जब आप इसका अनुष्ठान करते हैं, इसको पढ़ते हैं और जब ये जागृत होती है, सिद्ध कुंजी का स्तोत्र जागृत होता है, दुर्गा कवच जागृत होता है, तब आपको इतना प्रेम और इतनी एनर्जी माँ की तरफ़ से मिलती है कि आपको कोई नहीं रोक सकता है माँ से मिलने से। स्पेशली जो लोग माँ के हैं, जैसे कि मैं तो स्पेशली मेरी माँ वैष्णो फेवरेट है। अब माँ वैष्णो में ये माँ काली मिलेंगी जो आपको शक्ति देती है, वहीं पर आपको माँ लक्ष्मी मिलेंगी जो आपको लक्ष्मी प्रदान करती है, वेल्थ देती है, अच्छी लाइफ देती है। वहीं पर आपको माँ सरस्वती देंगी, वहीं आपको सरस्वती माँ मिलेंगी, महासरस्वती जी जो आपको देती है ज्ञान। अब जिसके पास ज्ञान हो, जिसके पास लक्ष्मी हो और जिसके पास शक्ति हो, उसे और कुछ नहीं चाहिए, और वही आपको दुर्गा सप्तशती की किताब से मिलेगा। ये जो बुक है ये आपको यही बताती है कि कैसे महासरस्वती, महालक्ष्मी और महाकाली में कोई अंतर नहीं है। Maa Adishakti के ही सारे रूप है। सारे रूप Maa Adishakti ने जो लिए पार्वती माता के द्वारा, माँ लक्ष्मी के द्वारा, माँ सरस्वती के द्वारा, वो सब के सब Maa Adishakti, माँ पराशक्ति यानी जो फेमिनिन एनर्जी है उनके हैं। और कैसे उन्होंने लीलाएँ रची हैं, कैसे सब कुछ हुआ है, वो सब इस बुक में बताया। बुक को पढ़ते कैसे हैं मैं समझा देता हूं आपको। सबसे पहले तो आपको डायरेक्ट ना अध्याय होते हैं इसमें, एक से लेकर लगभग तेरह तक अध्याय आपको मिलेंगे। मैं पिक्चर स्क्रीन पे लगाता रहूँगा ताकि आप समझ सकें। नाउ ये तेरह जो अध्याय हैं, ये आपको तेरह के तेरह अध्याय पढ़ने होते हैं, बट तेरह अध्याय से पहले भी कुछ पढ़ना होता है और तेरह अध्याय खत्म होने के बाद भी आपको कुछ चीजें पढ़नी होती है। इसमें दिए तो बहुत सारी चीजें हैं, बट सब पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है। ये मैं बड़े वाला मेथड बता रहा हूँ। अब आप चाहे तो इन सब चीजों को एक साथ पढ़ दें, वरना वैसे इनका जो पठन है वो सात दिन तक किया जाता है, यानी कि पहले दिन शुरुआत होकर सप्तमी तक इसका पठन किया जाता है। नवरात्रों पे किया जाए तो आपको माँ भगवती की कृपा, अनुपम कृपा प्राप्त होती है। बहुत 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 ज्यादा अच्छी एनर्जी आपको मिलती है। मैं गारंटेड देता हूं, आप पढ़ के देख लीजिए। समझाता हूं मैं आपको। सबसे पहले तो आपको पढ़ना होता है सप्तश्लोकी दुर्गा, जो कि पहली चीज है। ये आपको फ़र्स्ट डे मॉर्निंग में पढ़ना है। इसको मॉर्निंग इवनिंग मॉर्निंग इवनिंग में पढ़ा जाता है, समझ लो। पहले दिन मॉर्निंग में आपको पढ़ना है सप्तश्लोकी दुर्गा, पहली चीज। दुर्गी दूसरी चीज जो आपको पढ़नी है वो है श्री दुर्गा अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र, ठीक है। इसमें माँ दुर्गा के 108 नाम दिए गए हैं।
ठीक है? तीसरी चीज जो आपको पढ़नी है, जो कि पाठ विधि के अंदर लिखी हुई है, देवी कवच, उसके बाद अर्गला स्तोत्र और फिर कीलक। जब आपने ये पढ़ लिया, ये आपने अध्याय से पहले पढ़ लिया, अब आप अध्याय शुरू करेंगे। मॉर्निंग में आपको क्या क्या पढ़ना है? सप्तश्लोकी दुर्गा, श्री दुर्गा स्तोत्र, शतनाम स्तोत्र, देवी कवच, अर्गला स्तोत्र और कीलक। यहां तक पढ़ने के बाद अब आप मॉर्निंग में ही पहला अध्याय पढ़ लेंगे। अब आप पहले दिन की इवनिंग में दूसरा अध्याय पढ़ेंगे। अब डे टू, दूसरे दिन आप मॉर्निंग में तीसरा अध्याय पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरे दिन मॉर्निंग में तीसरा अध्याय पढ़ने के बाद शाम को चौथा अध्याय पढ़ लेंगे। अब आ गया तीसरा दिन। तीसरे दिन आपको पढ़ना है पांचवा अध्याय मॉर्निंग में और शाम को आप पढ़ेंगे छठा अध्याय, ठीक है। अब आ गया चौथा दिन। चौथे दिन सुबह सातवां और शाम को आठवां। पांचवें दिन सुबह नवा, पांचवें दिन सुबह नाइन्थ, ठीक है, और शाम को टेंथ। पांचवा दिन हो गया, टेंथ हो गया पांचवें दिन। छठे दिन आपको ग्यारह और बारह पढ़ लेना है, सुबह और शाम, सुबह ग्यारह शाम को बारह, ठीक है। अब आपका नेक्स्ट डे आप क्या पढ़ेंगे? बारह के बाद, बारह के बाद आप पढ़ेंगे सुबह तेरह। तेरहवां अध्याय पढ़ने के बाद आप शाम को, अब तेरहवां अध्याय तक आपने पाठ कर लिया, अब शाम को आपको क्या पढ़ना है, एंड कैसे करना है इसको? एंड में आपको तेरह अध्याय पढ़ने के बाद आपको एंड करना होता है, तंत्रोक्त देवी स्तोत्र पढ़ना है, सूक्त, ठीक है, तंत्रोक्त देवी सूक्त पढ़ सकते हो, क्षमा प्रार्थना पढ़ना है और सिद्ध कुंजिका स्तोत्र पढ़ना है। ये चीजें आपको पढ़नी है। अंत में आपको क्या क्या पढ़ना है? तंत्रोक्त देवी सूक्त जो कि उपसंहार में लिखा है, क्षमा प्रार्थना और सिद्ध कुंजिका स्तोत्र। ये बुक के आपको इंडेक्स में देखेंगे आप शुरुआत में तो आपको मिल जाएगा। अब आप चाहे तो इसका पाठ एक ही दिन में कर लीजिए। शुरुआत में जो जो पढ़ना होता है पढ़ लिया। सप्तश्लोकी दुर्गा पढ़ा। सप्तश्लोकी दुर्गा क्या है? सप्तश्लोकी दुर्गा में शुरुआत में लिखा होगा शिवा उवाचा, यानी शिवजी बोलते हैं देवी तुम भक्त सुलभ सर्वे कार्य विधायनी, यानी कि देवी आप भक्तों के लिए सुलभ हैं और सभी कामनाओं की पूर्ति करते हैं। अब मुझे तो याद हो गया पढ़ पढ़ के, तो आप जब पढ़ेंगे तो आपको भी याद हो जाएगा, संस्कृत वाला भी हिंदी वाला भी, जैसे जैसे आप पढ़ेंगे, ठीक है। तो सप्तश्लोकी दुर्गा है। फिर दूसरी चीज आपको पढ़नी है दुर्गा स्तोत्र शतनाम स्तोत्र। उसके बाद आपको पढ़ना है देवी कवच, उसके बाद अर्गला स्तोत्र, फिर कीलक, फिर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह अध्याय कंप्लीट। तेरह अध्याय कंप्लीट होने के बाद एंड कैसे करना है? उपसंहार में तंत्रोक्त देवी सूक्त, क्षमा प्रार्थना, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र। आप चाहे आप इसका सात दिन वाला पठन करें या नवरात्रों में सातों दिन पूरी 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 भी पढ़ सकते हो, लेकिन इस बुक में ऐसा लिखा गया है कि अगर आप दुर्गा सप्तशती को नवरात्रों में पढ़ेंगे तो विशेष कृपा मिलेगी। और हर महीने की जो अष्टमी आती है माँ दुर्गा की, दुर्गा अष्टमी जो कि आती है आपके शुक्ल पक्ष में, तो अष्टमी और चतुर्दशी, चतुर्दशी मतलब फोर्टीन्थ डे, अष्टमी एट्थ होता है, तो फोर्टीन्थ डे एकादशी, फिर द्वादशी ट्वेल्थ, थर्टींथ, फोर्टींथ, चतुर्दशी। चतुर्दशी के अगर दिन आप पढ़ेंगे, अष्टमी के दिन अगर आप पढ़ेंगे तो आपको विशेष कृपा माँ भगवती की प्राप्त होती है। अष्टमी तो माँ दुर्गा का है, चतुर्दशी विष्णु जी का होता है, क्योंकि ये सभी नारायणी है, सभी शिव जी की हैं, तो नारायणी नमोस्तुते। तो उस दिन विशेष कृपा आपको मिलती है अगर आप ये पढ़ते हैं तो महालक्ष्मी जी की भी। अब आप चाहे महालक्ष्मी जी का चित्र सामने रख के दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, माँ दुर्गा का रख के करें, माँ काली का रख के करें, माँ सरस्वती का रख के करें, जो भी माँ भगवती की आप कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, चाहे वो वाराही है, चाहे वो वैष्णवी है, चाहे वो कोई भी है महारानी, कोई भी एनर्जी है माँ की, चाहे वो शिवदूती है, कराली है, सभी के एनर्जी और सभी का उल्लेख इस बुक में लिखा गया है। आप पढ़ें और खुद इस एनर्जी को एब्जॉर्ब कर पाए। खुद आप देखेंगे कि इसकी एनर्जी अल्टीमेट है। बहुत सारे लोगों ने मुझे टेक्स्ट किया था इसके बारे में जानने के लिए, क्योंकि जैसे जब लोग ऑरा स्कैनिंग कराते हैं तो मैं उन लोगों को ऑरा स्कैनिंग के बाद बताता हूँ एज इन रेमेडी कि आप दुर्गा सप्तशती पढ़े, आपके घर में प्रोटेक्शन रहेगी माँ, है ना। तो उन्हें नहीं पता होता है कैसे पढ़ना है। काफी लोग मेरे से मेरे साथ क्लासेस ले रहे हैं मेडिटेशन के। अब जो लोग क्लासेस लेते हैं उन्हें तो पता है ऑलरेडी, क्योंकि उन्हें मैंने बताया है, नवरात्रों में हम लोगों ने किया है। अब क्योंकि जो 75 डेज चैलेंज मैं देने वाला हूं उसमें दुर्गा सप्तशती का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है, इसलिए मैं दुर्गा सप्तशती जो माँ की बुक है इसके बारे में आपको बताया है। इस बुक को आप ध्यान से देख लीजिए। इस बुक का नंबर आपको मिलेगा 1161 जो कि हिंदी वाली है। संस्कृत वाली जो बुक है इसमें हिंदी संस्कृत दोनों है। 1281 इसका बुक है। गीता गोरखपुर प्रेस की ये बुक है, बेस्ट। माँ भगवती की आपको एनर्जी मिलती है एंड आप डेफिनेटली इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। शॉर्ट में कैसे पढ़ा जाए एक बार दोबारा सुन लीजिए। शॉर्ट में आपको बस अध्याय जो होते हैं ना, जैसे अगर आपको रोज इसका पाठ करना है, रोज आप पूरा पूरा नहीं पढ़ सकते हो लेकिन रोज करने का मन है, तो आपको अध्याय तेरह के तेरह नहीं पढ़ना है, शुरुआत का और अंत का वही पढ़ना है जो पहले पढ़ा था, ठीक है। बस अध्याय जो है, अध्याय में आपको ग्यारहवा, बारहवा और तेरहवा पढ़ना है। ग्यारहवें अध्याय का नाम होता है देवताओं द्वारा देवी की स्तुति तथा देवी द्वारा देवताओं को वरदान। बारहवां अध्याय का नाम है देवी चरित्र के पाठ का महात्म्य और तेरहवां अध्याय का नाम है सूरत और वैश्य को देवी का वरदान। ये डेफिनेटली आप शॉर्ट में पढ़ना चाहते हैं तो शुरुआत का जो बताया वो पढ़कर, अध्याय सिर्फ ग्यारह, बारह, तेरह पढ़कर, एंडिंग भी वही तंत्रोक्त देवी सूक्त, क्षमा प्रार्थना और लास्ट में सिद्ध कुंजिका स्तोत्र। अगर आपको शॉर्ट में पढ़ना है तो आप तंत्रोक्त देवी सूक्त जो है वो एंड कर सकते हो, मतलब वो वो नहीं पढ़ सकते हो। उसके अलावा आप सिद्ध कुंजिका स्तोत्र और क्षमा प्रार्थना पढ़ ले लास्ट में, बाकी शुरुआत का वही पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। शॉर्ट का भी बता दिया, लॉन्ग का भी बता दिया है, डिस्क्रिप्शन पे भी डाल देता हूँ पूरा फॉर्मेट, आपकी स्क्रीन पे भी डाल देता हूँ पूरा फॉर्मेट। जिस हिसाब से आपका मन हो उस हिसाब से आप पढ़ें। 75 डेज चैलेंज में इसका, इन बुक्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है माँ की, और नवरात्रों वाली साधना वाली वीडियो में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा। तो ये वीडियो आपके लिए मस्ट है, डेफिनेटली इस वीडियो को अच्छे से समझना। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी आप सभी को। Thank you for watching this video and thank you for all the support. Jai mata di, जय श्री राम, हर हर महादेव।